देखो बच्चों, बीडियो के इस पार्ट में हम लोग साइन कन्वेंशन इन कानकेव मीरर और का इस्टडी करेंगे। मैं आपको बता दूं कि इस पार्ट का इंपार्टेंस बहुत है। क्योंकि जो भी आप नुमेरिकल लगाएंगे कान्वेक्स मीरर और कानकेव मीरर का अगर उसमें कहीं भी साइन मिस्टेक हो गया तो आपका पूरा नुमेरिकल गलत हो जाएगा। इसलिए इस पार्ट का बहुत बड़ा रोल है और यह बात और बताते हैं। यह पार्ट जो है जो पिछले वीडियो है उस पर जो है डिपेंड है। आप वाले उस वीडियो का जरूर देखें और तब जाकर के इस पार्ट को देखें। मैं बार बार आपसे कहूंगा भीना जो है जो प्रिलिम्नरी नौलेज के यह जो है पार्ट जो है देखना अच्छी बात नहीं है। इसलिए पहले इसके पहले वाले वीडियो को देखें कि कैसे जो है कान के मीरर में जो है इमेज का फार्मेशन होता है। कानवेक्स मीरर में कैसे जो है इमेज का फार्मेशन होता है। आपजेक्ट कहां रहता है तो इमेज कहां बनता है इसका आपको नालेज जो है होना चाहिए। देखें मैं साइन कंवेंशन में आपको बताना चाहूंगा कि सबसे पहले मैं कान के मीरर के बारे में आपको बता रहा हूं। द्यान दीखिए यह यह आपका कान के मीरर है देखिए मैं हमेजा जो है इस बात को बताता रहता हूं कि जो कान के मीरर होता है उसके बल्जिन साइड में ही पालिस होती है यह पोल है चलिए यह यफ है फोकस और यह जो है आपका सी है सेंटर आफ करवेचर मैं बार-बार आपसे कहूंगा And up को है पीशी क्या है एक सिरख कर आये । करिए देखिये। इसके सामने को हुआ हो यह आपने अब जैट जब लिए तो आपजेक्ट जो है यह भी लिया आपजेक्ट जो है यह जो है प्रिस्पल एक्सिस के जो है परलल एक मैंने रेज लिया और जो कि कहां से हो कर जाती है हो किया रिखोन अभgesch से ले लिए कहां से लिया जो हुगाई से ले लिया तो जो है इश्ट्राइग के बाद रिफ्लाइक्ट होती है तो पायरल हो जाती आपी billion Х तो देखिए यहां क्या बन जाता है इमेज बन जाता चली तो मेरा यह सपोर्ज कर यह एडाएस बीडाएस इमेज बन गया देखिए कि पहली बार कि जो आपका इसमें पी ए पी ये पी ये जो है मनद ध्यान दिजे पोल से आपजेक्ट का डिस्टेंस पी ये यू यू कहते हैं और पोल से इमेज का डिस्टेंस देखिए ये इमेज है तो देट इजी योर पी ये डाएस पी ये डाएस देट इज जो भी ठीक है तो आपने यह सब जान लिया देखे एबी जो है height of object है height of object height of object जो है क्या है एबी है और इसको हम लोग O से देखिए O से denote करते है height of object को O से denote करते है इसके बाद एडाइस बीडाइस हाइट आफ इमेज हाइट आफ इमेज हाइट आफ इमेज क्या है एडाइस बीडाइस इसको हम लोग आई से दिनोट करते हैं देखिए अचा यह बहुत इंपर्टेंट जो है आपका जो बात है कि जो भी डिस्टेन्स हाम लोक मेजर करेंगे द्यान दिजिये जो भी डिस्टेन्स मेजर करेंगे वह से और पोल के रिफ्रेंस में ही मेज आइंगे जो कोई भी घिस्टेन्स जrowsसे देखिए ध्यान दिजी मैं गया मिव repeats अác फोकल है पी फ देखिये मैं भार बार आपसे कर रहा हूं आप इसको एफी नहीं बोलेंगे यह फिजिक्स है फिजिक्स का लाइट है अब आप सोचेंगे कि एपी बर्वा या जमेंट्री में इसको पी जब बोलो यह आप भी बोलो बात एक ही है नहीं आप बढ़ाई जा रह आप समझे कोई चीज़ प्रूफ करना है तो इसको यह फी बोल देंगे चलेगा बट यह बात साइन का में जब साइन का जो है आप क्राइटेरिया लेंगे तो सारा डिस्टेंस सारे डिस्टेंस आपको पीक रिफ्रेंट्स पॉइंट ले करके ही लेना है ध्यान रखिये तो जैसे फिर मैं एक आप पूल दे रहा हूं याफ पी आफ देखिये यू पीए भी पीए डैस आर पी सी देखिये अच्छा एक और बात बताता हूं मैं यह जो यह भी है यह प्रिंस्पल आइक्सिस के अप साइट है और एडास बी डैस जो इन्वार्टेंट जो है इन्वार इन्वार्टेज इमे बना हुगा है है यह इमेज कैसा है इन्वार्टे hard हाफ है कहूं तो ध्याव में र vist Carry शो की रस Кप्रिंस्पल आएक्सिस के नीचे रहें नहीं वह पालाओ इन्पाहर्ट के यहां पर होने जा रही ए कि जो भी प्रिंस्पल आइक्सिस के ऊपर कोई भी distance लेंगे जैसे a b height यह positive लेंगे यह क्या लेंगे positive तो ये वाला negative लेंगे principle axis के नीचे वाला हम लोग negative लेंगे देखे फिर मैं बता रहा हूँ यह positive लेंगे तो ये वाला आप negative लेंगे height जो है देखे a dash b dash negative लेंगे यह तो रहा प्रिंस्पल के अप्रिंस्पल एक्सिस के अपसाइड डाउन साइड फिर मैं आप देखिए यह अपड़ान के बाद अभी जो है एक्चूल में होरीजेंटल होरीजेंटल डिस्टेंस भी हमको मेजर करना है जो horizontal distance है ये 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 सब horizontal distance है तो देख लीजिए सुन लीजिए actual में क्या है rule है rule है ये rule है कि जैसे जो आपका ये parallel ray है principal axis के parallel ray के direction में इसके direction में जो distance measure करेंगे वो positive होगा और इसके opposite direction में जो भी distance होगा वो क्या होगा निगेटीव होगा खुब अच्ची तरह ध्यान रखिए इसका मतलब देखिए अब मैं आपको practically जैसे कि आपको पूरा अच्छे से समझ में आ जाए ये बता दूँ अगर मेरा हाथ इधर जाएगा तो positively आ जाएगा तो क्योंकि जो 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 और है जो पर नवरे है वो किदार है लेट टूराइट है लेट टूराइट तो जब मेरा हाथ देखिए याद करें जब मेरा हाथ हाथ लेट से राइट जाएगा तो हम पाजिटिव जो है उस साइन को पाजिटिव लेंगे और अगर वेuclearा जो हार देखें ध्यान दीजिए लेफ्ड की तरफ जाएगा देखें लेफ्ड की तरफ जाएगा इसके पोजीट तो निगेटिव ली जाएगी बस इस बात को ध्यान रखिये और मैं बार बार कहूंगा आप कभी भी जो है गलती नहीं करेंगे तो अब मैं आपको बता रहा हूं कि कानकेव मीरर मा लिजिए ये है कानकेव मीरर में कोश्चन ये है कि यव क्या होगा कि यव देखिये यहां कानकेव मीरर में यव क्या होगा देखिये मेरा हाथ किदर गया देखिये राइट नहीं गया लेट गया तो इसका अमना निगेटिव होगा कैसा होगा निगेटिव देखिये कानके मीरर में भी क्या होगा चलिए पहले मैं यू को देख लेता हूं तो यू क्या होगा ये भी निगेटी होगा देख लीजिए अच्छा अब फिर मत कोश्चन करिएगा कि क्यों सब्सक्राइब यह हमेशा हाथ अपना लगा रहे हैं नए कि सारा इस जो भी मेंचर करेंगे रिफ्रेंस पॉइंट भी ही लेंगे बस तो देखिए यू पिये यू है लेफ्ट गया मेरा हाँ देखिए तो माइनस हुआ अब मैं आपको PC देखिए तो PC R है PC क्या है R है तो यह भी निगेटिव हो गया अब देख लिए देख लिए इधर ने किये भाई अब देखिए यह जो की भी थो भी निगेटिव हो गया क्या हो गया भी भी निगेटिव हो गया अच्छा अब देखिए यह जो AB है ये AB है ये क्या है ऑ रहच यहे द्म आप जेक्ट तही में पाघीट shouting यह कैसा हो गया पागी हति니다 principle axis के उपर है और ये AB dash जो की image का height है तो उसको I से denote करते हैं तो I जो है आपका क्या हो गया negative हो गया तो देखिए ये रहाब का कानकेव mirror से जो है कानकेव mirror से जो image बना था देखिए कानकेव mirror का sign but बट जह ध्यान दीजिए या बहुत बड़ी बात आपको एक ध्यान देनी पड़ेगी actual में ये जो ये सारा चीट ये याफ भी आर भी ओ देखिए याफ यू आर भी ओ आई ये सारा जो sign बताए अभी तक actual में जो image ये बना हुआ इसके लिए बनाए है ये क्या है ये क्या है रियल इमेज है क्या है रियल इमेज देखिए इसका मतलब सोच रहे होगे क्या कर रहे है आप कभी मत रखिये कि कान केब मीरर का जो है जो ये प्रोपर्टी है sign की नहीं है तो ठीक है बट कान केब मीरर में six case होता है कान केब मीरर में six case होता है six six और case one case two case three case four case five तक रियल इमेज बनता है याद करिए मैंने बताया था इसलिए मैं कहा हूँ इसके पहले का नालेज आपके पास होना चाहिए five case तक real image बनता है लेकिन six case में real image नहीं बनता है virtual image बनता है तो देखिए ये जो है one two case first two case five तक के लिए तो ये लागू होगा लेकिन ये जो है आपका भई इसके बाद के case के लिए लागू नहीं होगा मैं बार बार आपसे कह दे रहा हूँ ये लागू नहीं होगा तो ठीक है six case के लिए देख लीजे जो six case है बाद समझे six case में जो है आप याद कर लीजे image इधर बना था तो जो six case है पर हम इसको मिटा दे रहे हैं कान के अंब मीरर में जो six case है आचा वो वर्चुल इमेज होगा वो कैसा होगा वर्चुल इमेज बोलिये भाई वर्चुल इमेज होगा तो ठीक है कोई बात नहीं तो देखे है यप तो निगेटिव ही रहेगा यू भी निगेटिव रहेगा आपका आर भी निगेटिव रहेगा वो भी पाजिटिव रहेगा अच्छा देखे ध्यान दीजिए ये जो भी की बात मैं अभी अभी देखिए ये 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 तीनो निगेटिव रहेंगे अच्छा वो जो है वो जो है वो जो है पांजिटिव ठीक है इसको भी ले लीजिए पांजिटिव चली कोई बात नहीं अब ये दोनों को सोचना पड़ेगा ये भी तो भी आपका ध्यान दिजिए six case में इमेज यहां बना था अब मैं इमेज नहीं बनाने जाओंगा आप पिछला वीडियो उड़ाक देखिए पिछला वीडियो को खो लिया और देखिए six case में इमेज यहां बना था तो मेरा हाथ इधर चला जाएगा लेट टू राइट चला जाएगा इसलिए भी क्या हो जाएगा six case में पाजीटिव अच्छा एक बात और बताते जो six case था उसमें इमेज इस तरह का बना था अरे भाई six case में इरेक्ट इमेज बना था तो इसका मतलब आई भी क्या हो जाएगा पाजीटिव तो बस यह जो है टू आईटम जो है यह आईटम और यह आईटम जो है तो इसका मतलब यह मत कभी रटिए ऐसा मत रटिए रटने वाले लोग जो है गलती कर जाते हैं तो आ से ले करके five case तक real image बनता है जिसके लिए भी निगेटिव होगा और आई भी निगेटिव होगा बत्र शिक्स केस के लिए भी positive और आई भी positive तो यह रहा आपका sign convention concave mirror का बहुती जी है बहुती जी अब हम लोग पढ़ेंगे convex mirror का किसका convex इसी में हम आपको बता देते हैं convex mirror में मैंने बताया था इसमें two case था जो two case था फर्स्ट केस तो infinite पर object था second case जो है यह infinite और pole के बीच में object था तो देखिया एक बात बता दें उसमें sign concave mirror में image हमेशा virtual और erect बनता था बात समझ यह erect और virtual उसमें ऐसा नहीं है कि five case में real, six case में virtual ऐसा नहीं है always convex में always virtual बनता चलिए ठीक है तो convex mirror में यू देखें यू निगेटिव होगा यू निगेटिव तो यू निगेटिव यफ पाजिटिव यफ याद करिए देखें कान्वेक्स वाले में हम आपको ये general idea दे दे रहें ये तो कान्वेक्स वाले में एक rough जो है हम फीगर बना दे रहें जल्दी से देखें ये है आपका ये ये हमने object रख दिया और ये जो है ध्यान दीजिए मैं बार बार कहूंगा एक rough sketch जो है आपने ले लिया चलिए कोई आप मैं यहां ओर यह कर घिये हम लुग कहा है से लेलें से ले लेलें यहाँ यहाँ चलिए ठीग है यह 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 लाइन को फिर्म होगी यह लाइन को फर्मोर और यहां पर इमेज बना है, यहां पर क्या बना है, इमेज तो देख लीजे, यह है आपका A B, यह पीछले वीडियो में बन बता चुका हूं, और यह है A डायस B डायस, अब अब देख लीजे, किलियर बात है, कानुेक्स का, देखे, F हमारा हाथ, लेट टू जो है यू निगेटिव चलिए उसी से हम कंप्रिजन करते रहे हैं आर आर देखिए पी से सी पाजिटिव क्या देखिए यहां से इधा है जब इधार हाथ मेरा जाएगा तो पाजिटिव चलिए इन सब को मिटा दे नहीं तो कंफिूजन हो जा रहा है अब देखिए अब हम धीघिए देखिए धीघी जो है फिर मेरा हां देखिए पीए डाइस पीए एडाइस तो पाजिटिव चया होगा पाजिटिव ओंटेटिव अच्छा अब ओकी कहानी वह ऊपर है देखिए अ उस्ट्री सम यसिसकर ऑफसाइट में है तो इसको पाजितिव ध्यान दीजिए अच्छा और हो क्या हो के बाद आई की कहानी देखिए यह भी प्रिंस्पल आइक्सिस के उपर है तो यह भी पाजिटिव यह भी पाजिटिव तो यह आपका मैं बार बार आप से रिक्वेस्ट करूंगा देखिए यू को छोड़ करके चुकि यू देखिए यू तो निगेटी होगा चाहे वो कोई भी केस हो यू निगेटी तो देखिए यू को छोड़ दिया जाए तो कान्वेक्स मीरा में सारा पाजिटिव हारा है सारा पाजिटिव हारा है मतलब यह भी पाजिटिव आई भी पाजिटिव ओ भी पाजिटिव भी पाजिटिव भी पाज इसको रटिये मत, इसको समझ लिजे, किलियर, तो मैंने आपको क्या बता दिया, साइन कर्वेंशन, साइन कर्वेंशन, फिर मैं एक बार, एक मिनट के लिए हिंट कर दूं, कि कान केव मीरर में थोड़ा सा, थोड़ा सा प्राप्लम है, फाइब केस तक, फाइब केस तक, भी निगेटिव था, और लेकिन सिफ्ट केस में भी पाजिटिव हो गया था, भी पाजिटिव हो गया था, बस, और फाइब केस तक, फाइब केस तक, आई निगेटिव था, और सिफ्ट केस में आई पाजिटिव हो गया था, यह ही डिफ्रेंस था, बस, और सब सेम था, और साइन कर्मेंसान मतलब डिटेल में बता दिया अब आपके इसके बाद भी गलती करें तो मैं भाई अब क्या कर सकता है ध्यान से देख लीजिए और रटने की कोशिस मत करिए इसको एक बार दिमाग दौडा लेंगे दिमाग दौडाएंगे आपका किलियर हो इधार सोचेंग से निश्चित नुपसे आप पोल से पोल को रिफ्रेंश पॉइंट लेना है अब आपलो अगला ऐटम पढ़ेंगे त्यान दीजिए कि मीर फार्मूला मीर फार्मूला मीर फार्मूला डीह रैक्शन में इसको प्रूफ नहीं करना है आप लोग intermediate में किसी भी बोर्ड में ना ICSC ना CBSC और स्टेट बोर्ड किसी भी बोर्ड में प्रूफ करने के लिए नहीं है बट intermediate में आपको यह mirror formula प्रूफ करना तो यह mirror formula क्या होता है actual distance of object distance of distance of object ध्यान दिजे distance of object जिसको क्या करते है यू and distance of ध्यान दिजे distance of image distance of image जिसको क्या करते है भी and and distance of distance of focal length focal length distance of focal length जिसको क्या करते है यह के relationship को के relationship को mirror formula करते है इनके relationship को ही mirror formula करते है बात समझे आप क्या पहले ही लिख सकते है कि relationship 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 between relationship between distance of distance of object यू distance of image भी डिस्टेंस आप फोकल length यू इस नोन आज मिरर फार्मूला इस नोन आज इस नोन आज मिरर मिरर फार्मूला मिरर फार्मूला यह जो मिरर फार्मूला है 1 by f is equal to 1 by u plus 1 by b बस बहुत इजी है आप इसको याद कर लीजिए याद हो भी जाता है और जब आप problem solve करेंगे ते सारा का सारा याद भी रहे ऐसा कुछ भी नहीं है अब हम लोग ध्यान दीजे यह मिरर फार्मूला 1 by f is equal to 1 by u plus 1 by b बसे यह जो अब है व्याद पार्मूलाओ